जी उसका उसके माबाप के सामने घर से जबरतस बन पूर और कपरन किया गया जी योग मुस्लिम समाज का है उसको ले गया भागे भागे माबाप यहां महीला पुलिस थाने आए इन्हों ना बगल के कोतवाली में देंगिया कोतवाली में दा नहीं जाओ निहाए तो इसका फ्यार दर्ज नहीं हुई तो यह एस्पी साब के मिलने के लिए क्लेक्टेट होच गया है और एस्पी साब से मिलान नहीं हुआ मैं सिमेट फैक्टी के मामने में लेके करिक साब से चर्चा कर रहा था तो यह वहां को ऊच गया हुआ करक्षाब में तुरंद इस निलाइस को कहा है और जबी रोने बिलखने लग गई कि मेरी लड़की को घेराबंदी जरू कराओ जल्दी कराओ तो पीड़त परवार पुने के यहां पर आगे अपसोश इस बात का है कि पीड़त परवार यहां पर आगे वह बहुत सुमेदन सीन मामुला कि एक हिंदू यूटी का जबरन उपन कर लिया जा रहा है जो इस पर सूचे लव जहाद का मामिला है और उसकी अपयर दर्जनी है महिला पुलिस से कोत वाली कोत वाली पुलिस से महिला पुलिस थाना पर आइस की अपस्तक वो चक्कर निकालती रही है सबसे बड़ा गंभीर तो यह मामला है इतने सुमधर शील मामले के प्रतिवी है यहां की माँतब़ गंभीर नहीं है सरकार गंभीर नहीं है इसलिए मादाब के साथ यहां 400 लोग इस मांगो लेके बैठे है कि लड़की को मिमं कि स्थे बरायमत किया रहा है पुलिस में आप सबसुंदे रहे हैं कि लरुट को मिलाएं हैं बरामत कर रहे हैं तो इज़्दंग यह क में बहुत ज्यादा है और हमारे इस जले पर नमक भी कुछ लोग मुस्लिम समाज के नमक छिरा करने का थाम कर रहे हैं और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेस्बुक पर और ज्यादा जा सब्सक्राइब करना होगा सिर्फ न्यूज नशाद